नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal, vastu Consultant. आज मैं आपको ग्राउंड फ्लोर के बारे में बताना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको अपने यहाँ अंडरगारमेंट्स की फैक्ट्री का SETUP ग्राउंड फ्लोर पर किस प्रकार से करना है। मैंने पिछली वीडियो में आपको Basement के बारे में बताया था कि Basement के अंदर आपने SETUP किस प्रकार से करना है। उससे पहले मैंने आपको बिल्डिंग बनाने का SETUP बताया था कि वास्तुशास्त्र के अनुसार west facing बिल्डिंग किस प्रकार से बनानी चाहिए फैक्ट्री के लिए। आपकी अपनी west facing बिल्डिंग है और आप उसके अंदर अपनी अंडरगारमेंट्स की फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं या गारमेंट्स की फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं, तो वास्तुशास्त्र के अनुसार किस प्रकार से SETUP करना चाहिए। जैसे मैंने बताया था कि फ्रंट के भाग में ग्राउंड फ्लोर पर यहाँ पर आपका अपना बड़ा गेट आएगा और इसी के साथ में आपका अपना छोटा गेट, और यहाँ पर आपके अपना guard room, electric meter, store और सर्वेंट के लिए रूम बनाने हैं, वो सारे रूम आपके यहाँ पर बनेंगे, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया था। यहाँ पर ऑनर का ऑफिस है रहेगा, यहाँ आप ऑनर के टॉयलेट, अकाउंट्स और ये अपना सेल्स वाले। यहाँ पर आपका अपना आने की एंट्रेंस रहेगी। ये आपके अपने रिसेप्शन, यहाँ पर रिसेप्शनिस्ट बैठेगी जिसका फेस नॉर्थ की ओर होगा। यहाँ पर आपका अपना विजिटर जो आएगा वो बैठ सकता है और एक डोर आपने जो लगाना है वो डोर आपने यहाँ लगाना है हॉल के लिए, जैसे मैंने पहले आपको बताया था। ऑफिस के अंदर ओनर की जो सीटिंग होनी चाहिए वो कैसे होनी चाहिए, यहाँ से तो आपका डोर लगेगा, यहाँ पर ऑनर की सीटिंग रहेगी। ये एक ऑनर की अपनी एल शेप में टेबल बन जाती है। यहाँ पर दो बंदों की सीटिंग करनी है, दो व्यक्तियों ने बैठना है तो वो यहाँ पर इस प्रकार से बैठ सकते हैं और यहाँ पर आपका अपना विजिटर आकर बैठ जाएगा। आपने अपने ऑफिस के अंदर, कैबिन के अंदर सोफ़ा लगाना है तो वो सोफ़ा आपका अपना यहाँ पर आ जाएगा। ये आपके अपनी टॉयलेट बनती है। टॉयलेट का जो दरवाज़ा है वो दरवाज़ा आप अपना यहाँ पर ले सकते हैं।
टॉयलेट के अंदर हमेशा ध्यान रखना है, जो शीट लगाएं वो शीट आपकी नॉर्थ की ओर फेस होनी चाहिए या आपका साउथ की ओर फेस होना चाहिए। यूरिनल भी आपका नॉर्थ वॉल पर या साउथ वॉल पर आएगा। वॉश बेसिन आपका नॉर्थ वॉल पर या ईस्ट वॉल पर आना चाहिए, क्योंकि वॉश बेसिन के ऊपर हमेशा ही मिरर लगाया जाता है और जब मिरर लगाएं तो वॉश बेसिन आपका नॉर्थ वॉल पर या ईस्ट वॉल पर ही आना चाहिए। यहाँ पर आपका अपना अकाउंट्स रूम बन जाता है। इसकी अपनी एंट्रेंस रूम के नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से रहेगी और यहाँ पर जितना भी स्टाफ बैठेगा वो नॉर्थ की ओर फेस करके बैठेगा या ईस्ट की ओर फेस करके बैठेगा। सेल्स वाले बंदे भी वेस्ट में बैठेंगे, उनके रूम की जो एंट्रेंस है वो यहाँ से रहेगी और सेल्स वाले जो बंदे बैठेंगे, जो व्यक्ति बैठेगा, जो स्टाफ बैठेगा, उनका फेस भी ईस्ट की ओर ही होगा। हॉल के अंदर आपने क्या काम करना है, क्योंकि आपका ग्राउंड फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर पर आपने अपने यहाँ पर जो माल तैयार हो जाता है उसकी स्टोरेज करनी है। वो स्टोरेज आपकी सबसे पहले तो जो रैक लगेगा वो रैक आपका अपना साउथ वॉल पर लगेगा। यहाँ पर आपका फ्लोर से लेके सीलिंग तक माल टच होना चाहिए। उसके बाद जितने भी आपने रैक्स लगाने हैं वो रैक आपके बीच में एक एक करके लग जाएंगे। इसमें लेफ्ट और राइट यानी दोनों तरफ से माल रखा जाएगा। यहाँ पर भी आपके अपने रैक्स लग जाएंगे, यहाँ से भी माल रखा जाएगा और यहाँ से भी माल रखा जाएगा। इस प्रकार आप अपने यहाँ पर ग्राउंड फ्लोर पर माल की स्टोरेज कर सकते हैं, तैयार माल की स्टोरेज कर सकते हैं। और जो माल जाने के लिए रेडी है उसको आप यहाँ पर इस जोन में भी लगा सकते हैं, क्योंकि आपका जो स्टाफ बैठेगा, क्योंकि ये तो एक स्टॉक हो गया, स्टॉक से जो माल क्लाइंट के पास, कस्टमर के पास भेजना है, आपने दुकानदार के पास भेजना है, उसके लिए माल यहाँ से निकलेगा। कॉपीज़ की काउंटिंग होगी, पेटियाँ बनेंगी, क्योंकि जो आपकी लेबर है वो यहाँ पर इस जोन में बैठकर माल की पैकिंग करेगी। जितने पीस, जितनी पेटियाँ तैयार होंगी वो सारी पेटियाँ तैयार करके यहाँ पर नॉर्थ जोन में रखेंगे। जब आपकी गाड़ी लगेगी तो यहाँ पर आपकी अपनी गाड़ी लग जाएगी और ये माल यहाँ से उठ के आपकी अपनी गाड़ी के अंदर आ जाएगा और माल डिस्पैच हो जाएगा। इस प्रकार आप अपने यहाँ ग्राउंड फ्लोर पर ऑफिस ब्लॉक बनाएं और तैयार माल रखें। आपकी अपनी फैक्ट्री बनी हुई है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि बंसल जी द्वारा दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर ये छोटे-छोटे उपाय करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं।
और आप हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और इसी के साथ आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।